हेलो दोस्तों, laptop Master में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त निशांत आज फिर आपके सामने एक नई वीडियो और एक नए laptop के साथ। आज हम लेके आए हैं Lenovo का न्यू IdeaPad Slim five. जी हाँ, हाल ही में Lenovo ने इसको लॉन्च किया है। देखिए, इसमें बहुत ही खास बात है जो है इसका प्रोसेसर, वो है Intel Ultra five. जी हाँ, अभी तक हम देखते आ रहे थे Core i three, Core i five, Core i seven, लेकिन अब Intel ने जो सीरीज चली आ रही थी अपनी कोर की, उसको विराम देते हुए अब ऐसा लगता है वो नई सीरीज लॉन्च करेंगे कर रहे हैं ये अल्ट्रा में। तो ये अल्ट्रा प्रोसेसर की फर्स्ट जनरेशन है। तो दोस्तों आज हम इसको अनबॉक्स करेंगे, कहीं मत जाइएगा, वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। इसका बैक पैनल भी आपको open करके दिखाएंगे। जी हाँ, इसकी सारी कॉन्फ़िगरेशन हम डिटेल में देखेंगे। और दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं यही कहूंगा हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आगे आने वाले नए नए laptop की नई नई वीडियोस आपको मिलती रहेगी, उनका नोटिफिकेशन आपके पास आता रहेगा। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात और बता दूं, ये laptop हमें Lenovo से मिला है और जहां से मिला है वो दिल्ली के अंदर करोल बाग में Lenovo exclusive store है, K P N G Technologies। हमें यहां से ये laptop प्रोवाइड किया गया है। हम unboxing करेंगे, उसके बाद ये laptop इसी Lenovo exclusive store K P N G Technologies के थ्रू वापस Lenovo के पास चला जाएगा। तो चलिए दोस्तों करते हैं laptop की unboxing. दोस्तों laptop हमने अनबॉक्स कर लिया है। जैसे कि हम अपनी हर वीडियो में कहते थे बॉक्स के अंदर सिर्फ तीन आइटम निकली, laptop, पावर कॉर्ड और एडेप्टर, लेकिन यहाँ पे सिर्फ दो ही हमें आइटम मिली है। ये तो मैनुअल है जिसको कोई पढ़ता ही नहीं है। देखिए पावर कॉर्ड थोड़ा डिफरेंट है, अभी तक हम जो देखते आ रहे थे एडेप्टर होता था, सिक्सटी फाइव what का एडेप्टर है ये भी, लेकिन पावर कॉर्ड इसमें अलग से नहीं दी हुई, इसी में अटैच है। आप इसी को पावर प्लग में लगाइए और टाइप सी चार्जर आपको इसमें मिलता है। देखिए टाइप सी चार्जर का फायदा होता है कि वो laptop को जल्दी चार्ज करता है। तो सिर्फ एक ये चार्जर है और ये laptop. देखिए laptop जब मैंने हाथ में लिया तो मुझे बहुत ही प्यारा laptop ये लगा। देखिए अगर मैं बॉडी की बात करूंगा इसकी, अगर हम बॉडी देखेंगे तो बहुत ही जबरदस्त Lenovo ने इसमें अपनी बॉडी दी है। एल्युमिनियम बॉडी के अंदर है। अगर हम टॉप की बात करेंगे, बॉटम की बात करेंगे, दोनों इसमें एल्युमिनियम बॉडी के अंदर है। एक बार आप इसकी स्लीकनेस देखेंगे तो काफी स्लीक laptop जो Lenovo ने बनाया है अपना। अगर आप चारों तरफ से देखिए बहुत स्लीक laptop है। हमने इसकी बॉडी देखी, बहुत ही बेटर, क्लाउड ग्रे कलर के अंदर Lenovo ने ये laptop दिया है। एक हाथ से open करके देखते हैं, एक हाथ से open हो गया है। अगर हम देखेंगे इसमें ये पेपर है, एक अंदर भी छोटा सा मैनुअल है, ठीक है। हम देखते हैं बहुत ही स्लीक laptop निकाला है Lenovo ने। Only one point four six K G का ये laptop है। तो चलिए दोस्तों laptop को बूटअप करते हैं, इसकी कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे और कहीं मत जाइएगा, उसके बाद laptop का बैक पैनल भी open करके आपको दिखाएंगे। अगर आप पोर्ट्स की बात करेंगे तो laptop के राइट साइड में आपको चार पोर्ट्स देखने को मिलते हैं। जो पहला पोर्ट्स आपको मिलेगा वो है टाइप सी। जी हाँ, यूएसबी टाइप सी आपको मिलता है थ्री पॉइंट टू जेन वन। दूसरी तरफ आप दूसरा पोर्ट आपको दिखाई देगा H D M I, H D M I one point four, जिससे आप एलईडी टीवी और प्रोजेक्टर कनेक्ट कर सकते हैं। फिर आपको एक और मिलता है टाइप सी पोर्ट, वो भी आपका five G B P S U S B three point two gen one. और एक आपको मिलता है साउंड के लिए, यानी कि आपको three point five M M का हेडफोन और माइक्रोफोन जैक, जिसमें आप स्पीकर और हेडफोन कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आप बात करेंगे laptop के लेफ्ट साइड में, तो लेफ्ट साइड में आपको तीन पोर्ट देखने को मिलेंगे। दो पोर्ट हैं आपके यूएसबी, दोनों ही आपके जो यूएसबी पोर्ट है वो three point two gen one के साथ है, five G B P S signalling rate के साथ। लेकिन जो थोड़ा सा दोनों में एक डिफरेंस है, एक आपका हमेशा ऑलवेज ऑन है, जिसमें आप देखेंगे जो फर्स्ट पोर्ट है वो हमेशा उसमें पावर ऑलवेज ऑन मिलेगी। अगर आपको अपना चार्ज करना है आपका मोबाइल फोन या कोई और आप आईपैड चार्ज करना सकते कर सकते हैं आप इससे। और एक आपको मिलता है micro S D card reader, आपके कार्ड को रीड करने के लिए। तो चलिए दोस्तों देखते हैं laptop की कॉन्फ़िगरेशन। Lenovo ने अपने अल्ट्रा फाइव प्रोसेसर में आपको क्या क्या दिया है अल्ट्रा फाइव प्रोसेसर के laptop में। देखिए सबसे पहले बात करेंगे हमेशा प्रोसेसर की। Intel Core Ultra five one two five H है, ये फर्स्ट जनरेशन है अल्ट्रा सीरीज के अंदर। अभी तक हम उसमें कोर्स में देखते आए थे इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन जनरेशन, और कुछ हमने वीडियोस बनाई थी जो omen की थी hp के laptops की, जिसमें आपका फोर्टीन जनरेशन भी था। Lenovo ने भी लॉन्च किया था फोर्टीन जनरेशन के साथ। लेकिन अब हम ये देख रहे हैं कि अल्ट्रा प्रोसेसर कंपनीज अडॉप्ट करती जा रही है। तो जो पहला ये laptop है Lenovo का अल्ट्रा फाइव प्रोसेसर के साथ, इसमें अगर हम देखेंगे तो इसकी base speed one point two gigahertz है। जी हाँ, वन पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज है। लेकिन अगर मैक्सिमम टर्बो बूस्ट फ्रीक्वेंसी की बात करेंगे तो वो फोर पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज है, और four point five gigahertz only for the performance core, जितने परफॉर्मेंस कोर है उन्हीं के लिए है। अभी हम देखते हैं इसमें कोर दिखा रहा है हमारा फोर्टीन। देखिए अल्ट्रा फाइव प्रोसेसर के अंदर हमारा यहाँ डिफरेंस आता है। अभी तक हम देखते थे intel के प्रोसेसर में पी कोर होते थे, परफॉर्मेंस कोर और एफिशिएंट कोर। यहाँ पे हमारा पी कोर होता है, परफॉर्मेंस कोर, एफिशिएंट कोर और लो पावर एफिशिएंट कोर, जिसको हम एन पी यू भी कह सकते हैं। ये हमारा टोटली ए आई के बेनिफिशियल के लिए है। आगे फ्यूचर जो हमारा ए आई का है उसमें हमारा ये यूज होगा। तो यहाँ पे हम देखते हैं कोर फोर्टीन है, फोर्टीन में हमारे फोर परफॉर्मेंस कोर है, एट हमारे एफिशिएंट कोर है, और जो टू कोर है वो लो पावर एफिशिएंट कोर है। तो जो हमारे एफिशिएंट कोर है उनकी maximum frequency three point six gigahertz है, और लो पावर एफिशिएंट कोर की फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम जो आएगी वो approximately two point five gigahertz आपको मिलती है। लॉजिकल प्रोसेसर की बात करेंगे अठारह है, और एल थ्री कैश की बात करेंगे तो अठारह एम बी है। देखिए एन पी यू क्या है, या आप बात करेंगे कि ये लो पावर एफिशिएंट कोर क्या है, इस पे एक प्रोसेसर पे हमें एक अलग वीडियो बनानी पड़ेगी कि जो भी अल्ट्रा प्रोसेसर आया है उसकी पूरी आपको डिटेल हम उसमें दे पाएंगे। इन फ्यूचर मैं पूरी कोशिश करूंगा कि वो एक वीडियो आपके लिए लेके आऊं, लेकिन अभी हम इसमें ऐड करेंगे तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी जिसमें आप भी खुद बोर हो जाएंगे।
बात करेंगे मेमोरी की, देखिए सोलह जीबी की इसमें आपको रैम मिलती है, L P D D R five RAM है। लेकिन आप सबसे बात स्पीड देखिए, फ्रीक्वेंसी देखिए, seven four six seven megahertz Lenovo ने अपने इस laptop में दी है। स्लॉट यूज दो है, दो के दो है, सोल्डर्ड रैम है। जब laptop को बैक पैनल open करेंगे तो आपको वो भी open करके हम दिखाएंगे। देखिए अभी तक हम थर्टी टू हंड्रेड देख रहे थे जिसमें डी डी आर फोर आती थी, five five forty eight hundred fifty six hundred, लेकिन ये seven four six seven megahertz की रैम बहुत आपको जबरदस्त स्पीड मिलेगी। हम डिस्क की बात करते हैं, हाइनेक्स की वन टी बी की एस एस डी आपको इसमें मिलती है, जिसकी capacity nine five four G B है और जेन फोर एस एस डी आपको इसमें लगी हुई मिलेगी। जी पी यू की देखिए इसमें intel Arc Graphics है। अभी तक हम देखते थे पहले intel यू एच डी ग्राफिक्स आता था normally I three i five के अंदर, फिर intel आइरिस ग्राफिक्स आया। अब intel अपने प्रोसेसर में इंटीग्रेटेड जो ग्राफिक्स दे रहा है वो intel Arc Graphics है, जो डायरेक्ट एक्स ट्वेल्व को सपोर्ट करता है। देखिए इसके अंदर अपनी कोई भी डेडिकेटेड ग्राफिक्स मेमोरी नहीं है, जैसे कि हम amd के प्रोसेसर्स में देखते हैं जिसमें पाँच सौ बारह या दो जीबी ग्राफिक्स हमें देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पे इंटीग्रेटेड प्रोसेसर के अंदर कोई भी ग्राफिक्स मेमोरी नहीं है। शेयर्ड जीपीयू मेमोरी जरूर है, सेवन पॉइंट एट जीबी वो हमेशा होती है। आपकी अगर सोलह जीबी रैम है तो सेवन पॉइंट एट जीबी आपको हर laptop में मिलेगी। यहां आपका आता है अल्ट्रा कोर प्रोसेसर का डिफरेंट डिफरेंस आपका N P U Intel's A I boost zero percent. देखिए इन फ्यूचर जितने भी अब laptops आएंगे अल्ट्रा प्रोसेसर में सब में एन पी यू होगा और ये सपोर्ट करता है ए आई टेक्नोलॉजी के लिए। अब जैसे सॉफ्टवेयर अपग्रेड होंगे और laptop अपग्रेड होंगे तो आपको इसके फीचर्स भी पता चलते रहेंगे। इसमें आपको fourteen inches W U X G screen जिसका resolution nineteen twenty by twelve hundred है, OLED display आपको मिलता है, फोर हंड्रेड nits glossy screen है इसमें आपको, hundred percent S R G B आपको इसमें देखने को मिलेगा, सिक्सटी हर्ट्ज की स्क्रीन है। और अगर आप बात करेंगे display H D R true black की, वो आपको इसमें फाइव हंड्रेड मिलता है। बात करेंगे कैमरे की तो full H D camera ten eighty P with I R privacy shutter के साथ आपको इसका कैमरा मिलता है।
आप ये जो वीडियो देख रहे हैं, ये वीडियो और ये वॉइस हमने इसी laptop के माइक से और इसी के कैमरे से रिकॉर्ड करी है। इसके माइक की क्लैरिटी आपको पता चल जाए, टेन एटी पी का इसमें कैमरा यूज हुआ हुआ है।
तो चलिए दोस्तों, समय हो गया laptop का बैक पैनल open करके आपको दिखाने का। देखिए बैक पैनल open हम इसलिए करते हैं क्योंकि आपको अपग्रेडेशन के ऑप्शंस जो भी हैं वो दिखाई दे जाए और आपको पता भी चल जाए अंदर जो बोर्ड है, मदरबोर्ड है, अंदर का कहाँ पे क्या पार्ट्स लगे हुए हैं, आपको उसमें काफी हेल्प मिलती है। laptop जब भी आप परचेज करने जाते हैं तो आपको पूरी नॉलेज रहती है उसमें।
तो दोस्तों laptop हमारा open हो गया है, तो चलिए देखते हैं। अगर हम देखेंगे ना, इसमें सबसे ज्यादा तो हमें बैटरी का ही पोर्शन दिखाई दे रहा है, हमें मेन तो इसमें बैटरी ही दिखाई दे रही है। बैटरी की बात करेंगे, सबसे पहले आप देखिए फैन, और फैन में आपको ये जो दिखाई दे रहा है आ, साथ में ब्लैक पोर्शन से पार्ट्स को कवर कर रखा है। मैं आपको दिखाता हूं, अगर हम ये ब्लैक हटाते हैं तो हमें उसके नीचे हमें एस एस डी दिखाई देती है और वहां पे हमारा प्रोसेसर भी लगा हुआ है। प्रोसेसर है जो हीट सिंक के थ्रू फैन से कनेक्टेड है। और इस जो ब्लैक पट्टी इसमें लगी हुई है उसके साथ में आप देखेंगे तो एक एल्युमिनियम की आपको स्लॉट दिखाई देगा, उसके नीचे रैम है जो सोल्डर्ड रैम है। जैसे कि हमने बताया था कि सोलह जी बी की रैम है, सोल्डर्ड है, आप इसको अपग्रेड नहीं कर सकते हैं। एस एस डी भी एक लगी हुई है और उसके साथ हमें कोई भी स्लॉट इसमें दिखाई नहीं दे रहा है, तो वो भी अपग्रेड नहीं हो सकता। अगर हम बैटरी की बात करेंगे तो सत्तावन वर्क आवर की आपको इसमें बैटरी मिलती है। साथ में आप देखेंगे यहाँ पे दो स्पीकर्स लगे हुए हैं, दो स्पीकर्स आपको दिखाई दे रहे हैं जो दो दो वॉट के दो स्पीकर हैं। यहाँ पे ब्लैक पट्टी के नीचे ही आपको वाईफाई देखने को मिलेगा। यहाँ पे अगर आप देखेंगे आपको ये वाईफाई आपको देखने के लिए मिलता है, जो वाईफाई lenovo ने इसमें दिया है। वाईफाई सिक्स ई आपको इसमें मिलता है जो lenovo आपको देता है। तो दोस्तों आज हमने अनबॉक्स किया lenovo का newly launched IdeaPad Slim five ultra processor के साथ। देखिए हमने इसकी कॉन्फ़िगरेशन देखी, अल्ट्रा फाइव, आप कंफ्यूज मत होइएगा, जैसे हम पहले भी बता चुके हैं कोर और अल्ट्रा दोनों डिफरेंट सीरीज हो चुकी है intel की। तो अल्ट्रा फाइव है, one twenty five H processor हमने देखा, सोलह G B RAM, one T B S S D. इसमें हमने जो डिफरेंट देखा वो intel आर्क का ग्राफिक्स देखा जो टोटल डिफरेंट था। हमने देखा इसमें एन पी यू, इसमें जो डिफरेंट था वो इसमें OLED screen, हाँ lenovo ने अपनी इस सीरीज में OLED screen use करी है। देखिए अगर हम बात करेंगे तो एक lenovo ने एक बहुत बड़ा पैकेज आपको एक छोटे से प्राइस के अंदर बना के दे दिया है। अगर देखिए मैं review की बात करूंगा, हमने इसकी वॉबलिंग चेक करी, इसमें वॉबलिंग हमें देखने को नहीं मिली। हम बॉडी की बात करेंगे, एल्युमिनियम बॉडी के अंदर है, वेट भी सिर्फ वन पॉइंट सिक्स के जी आपको इसमें मिलता है। देखिए चौदह इंची laptop की अगर हम बात करेंगे तो lenovo ने आपको पूरा एक पावर पैक बना के दे दिया है। प्राइसिंग की हम अभी आपके डिस्कस करेंगे। देखिए यूसेज की बात करते हैं तो आप इसमें सिर्फ हायर gaming छोड़ दीजिए, और अगर आप बात करेंगे वीडियो एडिटिंग की, आप ये छोड़ने के बाद आप सारे कोरल फोटोशॉप भी आप करना चाहे तो वो आप इसमें कर सकते हैं। programming हो गई, आप मोस्टली सारी वर्किंग आप इस laptop पे कर सकते हैं। देखिए अपग्रेडेशन की, जैसे कि हमने अभी laptop को open करके देखा कि अपग्रेडेशन की ऑप्शन नहीं है इसके अंदर, S S D already one T B लगी हुई है और रैम इसमें सोल्डर्ड है, तो आपको इसमें अपग्रेड करने की कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगी भी नहीं, ऑलरेडी हाई है और आप कर भी नहीं सकते। Lenovo इसके साथ वन ईयर की ऑन साइट वारंटी देता है। अगर आप अपग्रेड करना चाहें तो अपग्रेड कर सकते हैं। जब भी आप Lenovo exclusive store पे जाएंगे तो आप वहां से जरूर पूछ सकते हैं। Lenovo time to time आपको डिस्काउंट ऑफर देता रहता है। आज की डेट में अभी अगर हम ये कहें कि अभी मार्च चल रहा है तो अभी देखेंगे तो बैक टू स्कूल ऑफर आपको देखने को मिलेंगे। तो Lenovo इसमें आपको डिस्काउंट पे वारंटी अपग्रेड करता है। आप एक्सीडेंटल डैमेज प्रोटेक्शन भी लेना चाहें तो आप वो भी ले सकते हैं। और मैं हमेशा यही कहता हूं कि जब भी आपने वारंटी एक्सटेंड करानी हो या एक्सीडेंटल डैमेज प्रोटेक्शन लेना हो तो हमेशा Lenovo की या जो भी आप laptop ले रहे हैं उसी ब्रांड की ही लीजिएगा, कभी भी थर्ड पार्टी आप नहीं लीजिएगा, क्योंकि जब भी आप थर्ड पार्टी लेंगे तो आपको वारंटी लेने में, क्लेम करने में बड़ी प्रॉब्लम आएगी। कई बार नहीं मिलती, मिलती है तो काफी लेट मिलती है और आपको पार्ट पेमेंट भी करना पड़ता है। लेकिन जब भी आप उस ब्रांड की वारंटी लेंगे, जैसे अगर हम आज Lenovo की बात कर रहे हैं तो जब भी आप Lenovo की वारंटी लेंगे तो आपको कोई भी पार्ट पेमेंट नहीं करनी पड़ेगी और Lenovo के पास सारे पार्ट्स अवेलेबल होते हैं। आपको वारंटी में अगर कोई पार्ट कोई फॉल्टी भी होता है तो पार्ट भी इजीली रिप्लेस हो जाता है, ऑन साइट वारंटी होती है। अगर आप एक्सटेंड भी कराएंगे तो वो भी ऑन साइट वारंटी ही आपको मिलती है। ये laptop हमें जहां से मिला है करोल बाग, दिल्ली के अंदर करोल बाग में K P N G technologies Lenovo exclusive store से। आप एक बार यहाँ पे जरूर सर्च करिएगा, प्राइसेस आपको हमेशा बेटर मिलेंगे। अभी तक मोस्टली हम इस प्राइस रेंज के अंदर OLED screen Asus laptops में देखने को मिलती थी हमें, लेकिन Lenovo ने अपनी IdeaPad Slim five के अंदर भी आपको OLED screen देना शुरू कर दिया है अल्ट्रा फाइव प्रोसेसर के साथ। देखिए, अगर आपका budget seventy to eighty thousand का है तो ये laptop आपके लिए परफेक्ट है कि अगर आप फ्यूचर की सोच के लेते हैं कि आपको आगे ए आई बेस्ड भी वर्किंग करनी है। देखिए, फ्यूचर तो हमारा ए आई का ही है, ये याद रखिएगा, और ये पूरा सपोर्ट करता है। आज की डेट में ये laptop फुल ए आई को सपोर्ट करता है। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा और वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहने का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगली वीडियो में नए laptop के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।